नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज हम एक महत्वपूर्ण और विवादित विशय पर चर्चा करेंगे भारत में समान नागरिक संहिता जिसे हम यूनिफॉर्म सिविल कोड भी कहते हैं समान नागरिक संहिता क्या होता है? यह सवाल आपके मन में हो सकता है चलिए, हम समझते हैं कि यह क्या होता है? हमारा भारत विश्व की सबसे विविधता प्रधान देशों में से एक है यहां सभी धर्मों के लोग निवास करते हैं पर धर्म के नाम पर अलग-अलग समुदायों के लिए अलग-अलग नागरिक संहिताएं होने के कारण अक्सर संगर्ष की स्थिति उत्पन्न होती है समान नागरिक संहिता एक ऐसी अवधारणा है जिसमें सभी नागरिकों के लिए एक समान विधिक नियमों का प्रावधान होता है चाहे वह किसी भी धर्म, जाती या लिंग का हो, सभी के लिए एक ही कानून होगा ये समानता, न्याय और निश्पक्षता का प्रतीक होगा ये समाज में जातिवाद, पाठ, असमानता और भेदभाव को दूर करने में मदद करेगी जाती, धर्म या लिंग के बजाए नागरिकता ही हमारी पहचान होगी समान नागरिक संहिता के लागू होने से, समाज में व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन से जुड़े विभाजन कम होगे सभी नागरिकों को एक ही कानून के तहत न्याय मिलेगा ये एक क्षेत्र है जहां भारत को अपने समविधान के मूल अधिकारों को पूरा करने की आवश्यक्ता है हमें अपने देश को धर्म निर्पेक्ष और विभाजन मुक्त बनाने की दिशा में कदम उठाना होगा वर्तमान में भारत में समान नागरिक संहिता का पूर्ण निरूपण नहीं हो सका है भारतिय समविधान में समान नागरिक संहिता के प्रती आम सहमती है लेकिन इसके अनुपालन के लिए अनुच्छेद 44 के तहत राज्य सरकारों की जिम्मेदारी होता है इस विवादित मुद्दे पर विचार करते समय हम यह नहीं भूल सकते कि समान नागरिक संहिता का मुद्दा भारतिय समाज में बहुत महत्वपूर्ण है और इसका ध्यान पूर्वक अध्ययन करना होगा इसके फायदे और हानिया दोनों होते हैं और हमें एक संतुलित समाधान खोजना होगा कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या भारत को समान नागरिक संहिता लागू करनी चाहिए आपके साथ इस विशय पर चर्चा करके हमें खुशी हुई कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपनी राय दे हम जल्दी ही आपके लिए एक और रोचक वीडियो लेकर आएंगे धन्यवाद और जय हिंद